इंग्लिश लेर्निंग कोर्स दे डे 41 वेज तो अड़स वागत है आज असी यूज टू दा वर्तों वेखांगे इस दा मतलब है करया करदा सी जाया करदा सी जदो आसी पास्ट दियां है बेट दस्निय होन के जदो मैं छोटा सी मैं खेड़न जाया करदा सी इस तरह दी सिच्वेशन असी दस्निय होए ता असी यूज टू दी वर्तों करदे हां तो अग्गे वेख दे हां के किस तरह असी यूज टू दी वर्तों करांगे तो असी यूज टू दे नाल नाल वुड दी वर्तों मी पास्ट है बेट दस्नली कर सकदे हां गांदी जी दुपायर वेले चर्खा कत्या करदेशन, गांदी जी यूज तु स्पिन इन आफ्टरनून, जाँ आसी इसतना बना सक्देहां, गांदी जी वुड़ स्पिन इन आफ्टरनून, गांदी जी जी वुड़ नाल जाँ यूज तु लगा के एहे संटेंस बना सक्देहां, होर उदार न वेख्देहां, वहों सिग्रट पीया करदा सी, He used to smoke cigarette He would smoke cigarette असी हर रोज फोटबाल खेड़या करदे सी We used to play football every day और We would play football every day So असी तिन्ने फोटबाल खेड़या करदे हां कि affirmative, negative, interrogative sentence किस तरह यूज़ तू नल बांदे हन He used to play cricket वो क्रिकट खेड़या करदा सी इसे तरह negative बनाओ लई असी He used null not लगा सकते हां He used not to play cricket जहां असी past indefinite जिस तरह इसी बनाओ दे सी कि did तो बाद, did not तो बाद वर्बदी first form लग दी सी So असी एथे उस तरह में sentence बना सकते हां He didn't use to play cricket So असी एथे असी used to लिखना है Second form नहीं लिखनी First form लेगी क्योंके past indefinite the tense है Interrogative वेच भी असी दो तरह के नाल इसनो बना सकते हां Used he to play cricket की ओख cricket खेड़या करदा सी जहां did he used to play cricket की ओख cricket खेड़या करदा सी दो आदा मतलब सेम है So असी used as helping verb वर्थे गया है अते नीचे did as helping verb वर्थे गया है So अगला यूज वेख दे हां Used to दा इस वेच चसी वेख दे हां के accustomed to मतलब आदी होना जे में I am not used to walking long distance मैं लंबियां दूरियां तै करन दा चलन दा आदी नहीं हां He is used to taking hot coffee ओहो गर्म कॉफी पीन दा आदी है They are used to walking in a noisy room ओहो शोर शिराबे वाले रूम वेच काम कान दे आदी हन He is not used to drinking tea without sugar ओहो बिना खांड दे चा पीन दा आदी नहीं है जिवें मैं जिथे बरफपेंदी ओथे रहेंदा हुआ ता मैं कह सकता हां I am used to the cold weather ऐसे तरह She is used to a hot climate ओहो गर्म क्लाइमेट वातावन दी आदी है So इस तरह जदों आसी किसे चीज दे आदी होना दसना होए ता आसी used to the वर्तों कर दे हम